Agartala के बाजार में वन्य जीवों को बेचा जा रहा है, वो भी खुलेआम। हैरानी यह है कि Agartala म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ने जो टैक्स लेने की लिस्ट, लिस्ट निकाली, उसमें कई ऐसे जीव जंतु के नाम हैं जिन्हें बेचने पर पाबंदी है।
अगर आप सोचते हैं कि कछुए हाथी जैसे जानवर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत संरक्षित हैं तो यहाँ आकर देखिए। ये Agartala का मशहूर मछली बाजार है, जहाँ बांग्लादेश की हिलसा मछली तो मिलती ही है, साथ ही यहाँ गैरकानूनी तरीके से कछुए की भी बिक्री होती है। पिछले दिनों Agartala नगर निगम ने बाजार में बेची जाने वाली चीजों पर टैक्स से संबंधित एक फेहरिस्त जारी की। हैरान करने वाली बात यह रही कि इस फेहरिस्त में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत संरक्षित जानवरों और पक्षियों के भी नाम हैं।
These turtles
कछुए को भारत में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत संरक्षित किया गया है।
India. It is Schedule 1 animal.
कई बार जानवरों की तस्करी रोकने के लिए गिरफ्तारियाँ और बरामदगी होती रहती है। इसके बावजूद ऐसे जानवरों की बिक्री बाजार में धड़ल्ले से हो रही है। जब हमने त्रिपुरा वन विभाग के एक अधिकारी को इसकी जानकारी दी तो उन्होंने कार्रवाई का आश्वासन दे दिया।
We are taking up this matter with
हम इस मसले पे Agartala नगर निगम से बात करेंगे, साथ ही राज्य सरकार को भी इसकी जानकारी देंगे।
Agartala municipality as well as municipality in other parts of the state.
संरक्षित जानवरों की तस्करी की खबरें आए दिन आती रहती हैं, लेकिन किसी सरकारी दस्तावेज में इन जानवरों की बिक्री पर टैक्स का जिक्र शायद पहली बार हुआ है और अभी तक इस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है। Agartala से दीपांकर सेन गुप्ता के साथ गुवाहाटी से किसले भट्टाचार्य की रिपोर्ट, NDTV India.
Tubar.com.